दोस्तों, दुनिया में जैसे जैसे टेक्नोलॉजी तरक्की कर रही है, वैसे ही वैसे हमारे इस्तेमाल में आने वाली हर एक चीज़ अब स्मार्ट होती जा रही है और इन चीज़ों को स्मार्ट बनाने के पीछे सबसे अहम कंपोनेंट है सेमीकंडक्टर चिप्स। दरअसल आज के समय में सेमीकंडक्टर चिप्स का इस्तेमाल सिर्फ कंप्यूटर और स्मार्टफोन्स में ही नहीं, बल्कि cars, T V, washing machine, fridge और यहाँ तक कि एल ई डी बल्ब जैसी मामूली सी चीज़ों को भी बनाने में किया जा रहा है। और यही वजह है कि आज इस इंडस्ट्री की वैल्यू करीब छह सौ बिलियन डॉलर्स के आंकड़े को भी पार कर चुकी है। लेकिन ये बड़ी हैरानी की बात है कि इतनी बड़ी और फास्ट ग्रोइंग मार्केट होने के बावजूद भी हमारा भारत इस इंडस्ट्री में आज तक एंटर नहीं कर पाया है। और शुरुआत से ही अमेरिका, चीन, साउथ कोरिया व ताइवान जैसे कुछ गिने चुने देश इस इंडस्ट्री को पूरी तरह से डोमिनेट कर रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि टेक्नोलॉजी के फील्ड में हमेशा आगे नजर आने वाला हमारा भारत आखिर खुद के सेमीकंडक्टर चिप्स क्यों नहीं बना पा रहा। तो दोस्तों, साल दो हज़ार बीस में जब कोविड आया तो उसकी वजह से लगभग पूरी दुनिया में ही लॉकडाउन लगा दिया गया था और दुनिया की हर एक इंडस्ट्री काफी लंबे समय के लिए बंद हो गई थी। अब इस लॉकडाउन का असर दूसरी इंडस्ट्री के साथ ही सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री पर भी पड़ा और उसी के नतीजे आज पूरी दुनिया में सेमीकंडक्टर चिप्स की शॉर्टेज देखने को मिल रही है। अब इस शॉर्टेज की वजह से सिर्फ स्मार्टफोन और कंप्यूटर्स ही नहीं, बल्कि ऑटोमोबाइल और हेल्थ केयर इक्विपमेंट जैसी लगभग एक सौ सत्तर इंडस्ट्रीज को अरबों डॉलर्स का नुकसान हो रहा है। अकेले भारत की ही अगर बात की जाए तो साल दो हज़ार बीस में इंडियन सेमीकंडक्टर मार्केट की वैल्यू एक लाख करोड़ रुपए से भी ज्यादा थी, जो कि अनुमान के अनुसार साल दो हज़ार छब्बीस तक बढ़कर पाँच लाख करोड़ रुपए तक पहुंच जाएगी। और इन आंकड़ों से साफ पता चलता है कि भारत में चिप्स की डिमांड काफी ज्यादा हाई है। अब यहाँ आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि भारत अपने लिए कोई भी सेमीकंडक्टर चिप्स खुद से नहीं बनाता, बल्कि वो hundred percent chips Taiwan, Singapore, Hong Kong, Thailand और वियतनाम जैसे देशों से इंपोर्ट करता है। और फिलहाल दुनिया में जो चिप्स की शॉर्टेज चल रही है उसकी वजह से भारत में यह चर्चा काफी तेज हो गई है कि हमारे देश को सेमीकंडक्टर चिप्स बनाने के मामले में भी अब आत्मनिर्भर हो जाना चाहिए। लेकिन दोस्तों, ये सब बोलने और सोचने में जितना सिंपल लगता है, असल में इसको इम्प्लीमेंट कर पाना उससे कहीं ज्यादा मुश्किल है। दरअसल भारत के अब तक सेमीकंडक्टर चिप्स न बना पाने के पीछे कोई एक नहीं बल्कि कई अलग-अलग और बड़े रीजंस हैं। तो चलिए अब हम एक-एक करके आपको उन सभी रीजंस के बारे में बताते हैं। Reason number one, it's very expensive. दोस्तों, भारत के सेमीकंडक्टर चिप्स न बना पाने के पीछे सबसे अहम रीजन यह है कि चिप्स का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट सेटअप करना हद से ज्यादा महंगा होता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि सिर्फ एक बेसिक Chip Manufacturing प्लांट बनाने में ही कम से कम आठ से दस बिलियन डॉलर्स का खर्चा आता है और इसके बाद से प्लांट के अंदर मशीन्स लगाने में जो लाखों डॉलर्स खर्च होते हैं वो तो अलग ही हैं। वैसे आपके अंदाजे के लिए हम बता दें कि साल दो हज़ार चौदह में सैमसंग ने साउथ कोरिया के अंदर एक नया Chip Manufacturing प्लांट बनाया था, जिसे सेटअप करने में उनके कुल चौदह दशमलव सात बिलियन डॉलर्स खर्च हुए थे।
अब आप में से काफ़ी सारे लोग यह सोच रहे होंगे कि हमारे देश में तो Ambani, अडानी, Tata और बिरला जैसे न जाने कितने ऐसे बड़े बड़े बिलियनियर्स मौजूद हैं जो कि इतना पैसा खर्च करके एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट बना सकते हैं, और आपका ऐसा सोचना काफ़ी हद तक सही भी है। लेकिन Chip Manufacturing करने में दिक्कत यह है कि इसमें सिर्फ एक बार पंद्रह से बीस बिलियन डॉलर्स खर्च करके ही बात खत्म नहीं हो जाती, बल्कि इसको चलाए रखने के लिए समय समय पर इसमें लगातार पैसा इन्वेस्ट करते रहना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई ऑयल रिफाइनरी सेटअप करता है तो फिर एक बार वो खर्चा करने के बाद से सेम टेक्नोलॉजी पर पचास साल तक काम करती रहती है। लेकिन चिप फैब्रिकेशन फैसिलिटी में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि इस फील्ड में टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा तेजी से बदलती है, जिसकी वजह से कंपनियों को अपना सेटअप लगातार अपडेट करते रहना पड़ता है। अब आपको जानकर हैरानी होगी कि इंटेल, सैमसंग और टी एस एम सी जैसी कंपनियां अपने Chip Manufacturing प्लांट में R and D, process improvement और नई फैब्रिकेशन मशीनरी पर ही हर साल बीस से पच्चीस बिलियन डॉलर्स खर्च करती हैं। और भारत में अभी तक कोई भी ऐसी कंपनी नहीं है जो कि एक नए बिजनेस में एकदम से इतना सारा पैसा खर्च कर सके। Reason number two, it's complex with very high failure rates. दोस्तों, चिप फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है कि इसमें फेल होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। आप ये बात जानकर काफ़ी हैरान रह जाएंगे कि आमतौर पर एक चिप के सिर्फ एक स्क्वायर इंच जितने एरिया में अरबों ट्रांजिस्टर्स बने होते हैं, जहां इन ट्रांजिस्टर्स के बीच की दूरी को नैनोमीटर्स में नापा जाता है, जो कि एक मीटर का एक अरबवां हिस्सा होता है। यानी कि चिप फैब्रिकेशन में गलती की गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं होती है, क्योंकि एक छोटी सी गलती भी अरबों डॉलर्स का नुकसान करवा सकती है। इसके अलावा इस इंडस्ट्री में कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा टफ है, जहां आने वाले समय में American government fifty billion dollars, Intel company twenty billion dollars और टी एस एम सी अपनी नई फैब्रिकेशन फैसिलिटी पर हंड्रेड बिलियन डॉलर्स की रकम खर्च करने वाली है। और ये भी एक वजह है कि भारत में कोई भी व्यक्ति अपने अरबों रुपए एक ऐसे बिजनेस में नहीं लगाना चाहता जिसमें कंपटीशन और रिस्क इतना ज़्यादा हाई हो। Reason number three, lack of skilled people. दोस्तों, चिप फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी की इसी कॉम्प्लेक्सिटी की वजह से ही इसमें मैन्युफैक्चरिंग प्लांट को चलाने के लिए वर्कफोर्स भी ऐसी ही चाहिए होती है जो ना सिर्फ हाईली स्किल्ड हो, बल्कि साथ ही आज के ज़माने की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को भी काफ़ी अच्छी तरह से समझती हो। और जैसा कि हम सभी जानते ही हैं कि अमेरिका, साउथ कोरिया और जापान जैसे देशों की तुलना में हमारे यहाँ स्किल्ड लेबर या स्किल्ड वर्कफोर्स की बहुत ज़्यादा कमी है। हालांकि अब ऐसा भी नहीं है कि भारत में टैलेंट की कोई कमी है, लेकिन इस टैलेंट को सही ढंग से यूज़ करके एक स्किल्ड वर्कफोर्स में कैसे बदला जाता है, इस मामले में हमारा देश अमेरिका और चीन जैसे देशों से काफ़ी पीछे है। अब ऐसे में अगर किसी व्यक्ति के मन में भारत के अंदर Chip Manufacturing प्लांट लगाने का ख्याल भी आता है तो वो स्किल्ड वर्कफोर्स न होने की वजह से आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं कर पाता है। Reason number four, poor infrastructure.
दोस्तों, किसी भी सेमीकंडक्टर चिप फैब्रिकेशन फैसिलिटी को बनाने की कुछ बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड रिक्वायरमेंट्स होती है। फॉर एग्जाम्पल, एक Chip Manufacturing यूनिट को काम करने के लिए सिलिका के अलावा प्योर वाटर और पावर की twenty four into seven uninterrupted supply की जरूरत पड़ती है, क्योंकि इन प्लांट्स में अगर थोड़े समय के लिए भी बिजली या फिर पानी की सप्लाई बंद हो जाती है तो उसकी वजह से कंपनी का बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। अब भारत के अंदर बिजली और पानी की व्यवस्था कैसी है, इसके बारे में हम सभी लोग अच्छी तरह से जानते हैं। साथ ही हमारे देश में पानी खारा होने की वजह से वाटर का जो प्योर फॉर्म होता है वो निकालने में भी काफ़ी दिक्कतें होती हैं। और ये भी एक अहम वजह है कि कोई भी विदेशी कंपनी अपना semiconductor chips manufacturing plant Bharat में नहीं लाना चाहती है। Reason number five, India is not so advance in technology. दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं है कि टेक्नोलॉजी के मामले में हमारा देश बहुत तेजी से उन्नति कर रहा है, लेकिन एक सच यह भी है कि इस फील्ड में हम अभी भी चीन, जापान, साउथ कोरिया और अमेरिका जैसे देशों से काफ़ी ज़्यादा पीछे हैं। अब आप में से काफ़ी लोग इस बात को जानते होंगे कि एप्पल के लेटेस्ट आईफोन आईफोन थर्टीन में फाइव नैनोमीटर पर बना हुआ चिपसेट यूज़ किया जाता है। और इतना ही नहीं, कहा तो यह भी जाता है कि इस साल एप्पल अपने लेटेस्ट आईपैड को थ्री नैनोमीटर चिपसेट के साथ में लॉन्च करने वाला है। वहीं अगर भारत की बात की जाए तो हमारे देश में अभी भी अट्ठारह से बीस नैनोमीटर तक की ही टेक्नोलॉजी उपलब्ध है, यानी कि इस फील्ड में हम ऑलमोस्ट चार से पाँच जनरेशन पीछे चल रहे हैं और हमें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी तक पहुंचने में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है। ऐसे में अगर कोई व्यक्ति बाकी की सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करके भारत में एक chip manufacturing unit setup कर भी लेता है तो फिर इससे उसे कोई भी फायदा नहीं होगा, क्योंकि ना तो वो शुरुआत से ही थ्री नैनोमीटर चिप बना पाएगा और ना ही कोई आज के ज़माने में उससे अट्ठारह से बीस नैनोमीटर का चिप खरीदेगा। इसीलिए भारत में कोई भी व्यक्ति अपना पैसा इस हाई रिस्क इंडस्ट्री में इन्वेस्ट नहीं करना चाहता है। अब इन सभी फैक्टर्स को अगर देखा जाए तो फिलहाल भारत में Chip Manufacturing शुरू कर पाना ही नामुमकिन नजर आता है। लेकिन साथ ही हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि अभी कुछ समय पहले तक भारत में स्मार्टफोन मैन्युफैक्चर करने को भी इसी तरह से ही नामुमकिन समझा जाता था। लेकिन आज हमारे देश में ओप्पो, वीवो, शाओमी, सैमसंग और वन प्लस जैसी लगभग सभी लीडिंग ब्रांड्स के स्मार्टफोन सक्सेसफुली मैन्युफैक्चर व असेंबल किए जा रहे हैं। हालांकि हमारी गवर्नमेंट भी भारत में Chip Manufacturing शुरू करवाने के लिए लगातार नए नए इंसेंटिव प्रोग्राम्स लेकर आ रही है। और दोस्तों, इस इंडस्ट्री को बूस्ट देने के लिए भारत सरकार ने लगभग छिहत्तर हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट भी किया है। अब अगर सरकार के हिसाब से सब कुछ प्लान के मुताबिक हुआ तो फिर आने वाले छह से दस सालों में हम भारत के अंदर सेमीकंडक्टर चिप्स बनते हुए भी देख पाएंगे। बाकी दोस्तों, हमारी आज के इस वीडियो में बस इतना ही था। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।